नमस्कार विद्यार्थियों, आशा करता हूँ कि आप सकुशल होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ विज्ञान का अध्याय, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? तो बच्चों, सबसे पहले कर लेते हैं थोड़ी सी दोहराई। बच्चों, बताइए कि आप रसोई घर में कौन-कौन सी वस्तुएँ देखते हैं? तो आप कहेंगे बर्तन या खाने पीने की सामग्री, जैसे कि वसा, तेल, घी, पानी और अन्य पदार्थ। तो बच्चों, आपसे प्रश्न यह है कि क्या ये पदार्थ शुद्ध हैं? तो आप कहेंगे हाँ, ये सभी पदार्थ शुद्ध हैं। परंतु बच्चों, ये जितने भी पदार्थ हमने बताए ये सभी शुद्ध पदार्थ नहीं हैं, क्योंकि आम व्यक्ति की भाषा में शुद्ध पदार्थ वे हैं जिनमें मिलावट नहीं है। परंतु यदि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो ये पदार्थ मिश्रण हैं। तो बच्चों, पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। आइए इसके बारे में विस्तार पूर्वक जान लें। बच्चों, हम अपने चारों ओर मौजूद पदार्थों को दो वर्गों में बांट सकते हैं, शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। शुद्ध पदार्थ वे पदार्थ हैं जो एक ही प्रकार के तत्वों से मिलकर बने होते हैं। मिश्रण दो या दो से अधिक शुद्ध तत्वों या यौगिकों से मिलकर बना होता है। यह पदार्थ रासायनिक तौर पर अलग होते हैं और एक दूसरे के साथ रासायनिक क्रिया नहीं कर सकते। मिश्रण के वही गुण होते हैं जो उसके तत्वों या यौगिकों के होते हैं, जिनसे मिलकर वह बना होता है। उन्हें सिर्फ भौतिक विधि के साथ ही अलग किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, अगर हम चीनी और रेत के मिश्रण की मात्रा को बढ़ा भी दें तो मिश्रण में यह कण एक समान रूप में बटे रहते हैं। अर्थात मिश्रण में एक से अधिक पदार्थ किसी भी अनुपात में मिले होते हैं। इसको देखने के लिए हम एक क्रिया करते हैं। एक बीकर में जल लें और उसमें नमक मिलाकर नमक का घोल तैयार कर लें। अब इसी प्रकार एक दूसरे बीकर में भी जल लें और उसमें मिट्टी मिलाकर मिट्टी को घोल लें और एक घोल तैयार कर लें। अब हम देखेंगे कि नमक के घोल में नमक का कोई भी कण बीकर की सतह पर नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन मिट्टी वाले घोल में कई ठोस कण बीकर की सतह पर बैठ जाते हैं।
ये यह दर्शाते हैं कि आकृति के आधार पर मिश्रण को दो भागों में बांटा जा सकता है, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। वे मिश्रण जिनकी बनावट एक समान होती है, उन्हें समांगी मिश्रण अथवा विलयन कहा जाता है। यह विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है। इस मिश्रण के अधिक भाग को विलायक और कम मात्रा वाले भाग को विलेय कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर नमक का घोल। यहाँ विलयन में नमक विलेय है और जल विलायक है। विलेय और विलायक के आधार पर समांगी मिश्रण को अलग-अलग वर्गों में बांटा गया है। पहला वर्ग द्रव में द्रव, दूसरा वर्ग द्रव में ठोस और तीसरा वर्ग द्रव में गैस। जल और सिरके के विलयन में जल विलायक है और सिरका विलेय है। ये दोनों ही द्रव हैं, इसलिए यह द्रव में द्रव का उदाहरण है। जल और नमक के विलयन में नमक विलेय है और जल विलायक है। नमक ठोस है, इसी कारण यह द्रव में ठोस का उदाहरण है। इसी तरह सोडा पानी यानी कि कोक जो आप पीते हैं आदि द्रव में गैस का उदाहरण है। इनमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस विलेय है और जल विलायक है। वायु गैसों का मिश्रण है और गैसों में गैस का विलयन है। बच्चों, अब हम विलयन के गुणों के बारे में जानेंगे। विलयन एक समांगी मिश्रण है। विलयन के कण व्यास में एक नानोमीटर से भी छोटे होते हैं, यानी कि बहुत छोटे। विलयन के कण नंगी आंखों से नहीं देखे जा सकते। अपने छोटे आकार के कारण विलयन के कण गुजर रही प्रकाश की किरणों को नहीं फैलाते। विलयन में प्रकाश का मार्ग नहीं दिखाई देता। छानने की विधि द्वारा विलेय के कणों को विलयन में से पृथक नहीं किया जा सकता। बच्चों, अब हम संतृप्त विलयन और असंतृप्त विलयन के बारे में पढ़ेंगे। संतृप्त विलयन, किसी निश्चित तापमान पर यदि विलयन में और विलायक पदार्थ नहीं घुल सकता तो उसे संतृप्त विलयन कहा जाता है। असंतृप्त विलयन, यदि विलयन जिसमें और विलेय पदार्थ घुल सकता है तो उसे असंतृप्त विलयन कहते हैं। बच्चों, अब हम घुलनशीलता के बारे में जानेंगे। विलेय पदार्थ की वह मात्रा जो किसी निश्चित ताप पर संतृप्त विलयन में उपस्थित है, उसकी घुलनशीलता कहलाती है। विलयन का आयतन यानी कि विलयन की सांद्रता विलयन की सांद्रता का सूत्र। विलयन की सांद्रता बराबर विलेय का आयतन बटा विलयन का आयतन गुणा में सौ। विलयन की सांद्रता को दर्शाने के लिए बहुत सी विधियाँ हैं, लेकिन यहाँ हम सिर्फ दो विधियों के बारे में चर्चा करेंगे। विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत, इसका सूत्र है विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान गुणा में सौ। विलयन के आयतन प्रतिशत बराबर में है विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलयन का आयतन गुणा में सौ। आइए एक उदाहरण हल करते हैं। एक विलयन में 320 ग्राम जल में 40 ग्राम साधारण नमक विलेय है। इस विलयन की सांद्रता का परिकलन करना है। विलेय पदार्थ जो कि नमक है उसका द्रव्यमान यहाँ पर है 40 ग्राम, विलायक जो कि जल है उसका द्रव्यमान है 320 ग्राम। और हम जानते हैं कि विलयन का द्रव्यमान जो होता है वो होता है विलेय पदार्थ का द्रव्यमान जमा विलायक का द्रव्यमान, यानी कि यहाँ पर मात्राओं को भरने पर 40 ग्राम जमा 320 ग्राम बराबर आया 360 ग्राम। विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत यानी कि विलयन की सांद्रता बराबर है विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान गुणा में 100। यहाँ पर मान भरने पर विलेय पदार्थ का द्रव्यमान है 40 ग्राम और विलयन का द्रव्यमान है 360 ग्राम। 40 बटा 360 गुणा में 100 हल करने पर हमें प्राप्त होता है ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत। तो इस विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत यानी कि विलयन की सांद्रता जो है वह है ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत। बच्चों, अब हम विषमांगी मिश्रण के बारे में जानेंगे। निलंबन और कोलाइड विषमांगी मिश्रण के उदाहरण हैं। विषमांगी घोल जिसमें ठोस द्रव में परिक्षेपित हो जाता है उसे निलंबन कहा जाता है। निलंबन एक विषमांगी मिश्रण है जिसमें विलेय पदार्थ कण घुलते नहीं हैं बल्कि माध्यम की समष्टि में निलंबित रहते हैं। ये निलंबित कण आँखों से देखे जा सकते हैं। उदाहरण के लिए मिट्टी और जल का विलयन। अब हम कोलाइड के बारे में जानेंगे। कोलाइड के कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं। निलंबन की अपेक्षा कणों का आकार छोटा होने के कारण यह मिश्रण समांगी प्रतीत होता है, जैसे कि दूध।
कोलाइड कणों के छोटे आकार के कारण हम इसे आंख से नहीं देख पाते, लेकिन इन कणों को इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी और अल्ट्रा सूक्ष्मदर्शी से देखा जा सकता है। बच्चों, अब हम प्रकाश का समांगी और विषमांगी मिश्रण पर प्रभाव देखेंगे। प्रकाश किसी कोलाइड विलयन को कैसे प्रभावित करता है, आइए देखते हैं। जब एक बीकर में हम अंडे के सफ़ेद भाग को डालते हैं और थोड़ा सा जल डालते हैं तो अंडे का सफ़ेद भाग और जल मिलकर कोलाइड विलयन तैयार हो जाता है। एक टॉर्च की सहायता से जब हम प्रकाश की किरण बीकर पर डालते हैं तो कोलाइड कण प्रकाश की किरणों को आसानी से फैला देते हैं, जिससे प्रकाश का मार्ग दिखने योग्य हो जाता है। प्रकाश की किरण को फैलाने का प्रभाव जॉन टिंडल नामक वैज्ञानिक ने दिया था। इसी कारण इसे टिंडल प्रभाव भी कहा जाता है। निलंबन में से प्रकाश गुजर नहीं सकता। आइए निलंबन के गुणों के बारे में जानकारी लेते हैं। निलंबन एक विषमांगी मिश्रण है। ये कण आंखों से देखे जा सकते हैं। ये निलंबित कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, जिससे उसका मार्ग दृष्टिगोचर हो जाता है। जब इसे शांत छोड़ देते हैं तब यह कण नीचे की ओर बैठ जाते हैं, अर्थात निलंबन अस्थायी होता है। छानन विधि द्वारा इन कणों को मिश्रण से पृथक किया जा सकता है। आइए अब कोलाइड के गुणों के बारे में चर्चा करें। यह एक विषमांगी मिश्रण है। कोलाइड के कणों का आकार इतना छोटा होता है कि ये पृथक रूप में आंखों से नहीं देखे जा सकते। ये इतने बड़े होते हैं कि प्रकाश की किरण को फैलाते हैं और उसके मार्ग को दृश्य बनाते हैं। जब इनको शांत छोड़ दिया जाता है तब ये कण तल पर बैठते हैं, अर्थात ये स्थायी होते हैं। ये छानन विधि द्वारा मिश्रण से पृथक नहीं किए जा सकते, किंतु एक विशेष विधि अपकेंद्रीकरण तकनीक द्वारा पृथक किए जा सकते हैं। कोलाइड विलयन परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम से बनता है। विलेय पदार्थ की तरह का घटक या परिक्षिप्त कण जो कि कोलाइड रूप में रहता है उसे परिक्षिप्त प्रावस्था कहा जाता है तथा वह घटक जिसमें परिक्षिप्त प्रावस्था निलंबित रहती है उसे परिक्षेपण माध्यम कहते हैं। कोलाइड को परिक्षेपण माध्यम ठोस, द्रव या गैस की अवस्था और परिक्षिप्त प्रावस्था के अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है।
बच्चों, अब हम मिश्रण के घटकों का किस प्रकार से पृथक्करण किया जाता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसकी विभिन्न विधियाँ इस प्रकार हैं। वाष्पीकरण यानी कि इवेपोरेशन, अपकेंद्रीकरण यानी कि सेंट्रीफ्यूगेशन, पृथक्करण कीप द्वारा यानी कि सेपरेटिंग फनल द्वारा, ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा जिसे सब्लिमेशन कहा जाता है, क्रोमेटोग्राफी द्वारा, आसवन विधि द्वारा और क्रिस्टलीकरण द्वारा। बच्चों, अब सबसे पहले हम वाष्पीकरण की क्रिया के बारे में जानेंगे। वाष्पीकरण को हम एक क्रिया द्वारा समझेंगे। आइए इसे करके देखते हैं। बीकर में आधे के करीब जल लें। बीकर के मुख पर वॉच ग्लास रखें। कुछ बूंद स्याही वॉच ग्लास पर डाल दें। अब बीकर को गर्म करना शुरू करें। हम स्याही को प्रत्यक्ष रूप से गर्म नहीं करना चाहते। आप देखेंगे कि वॉच ग्लास से वाष्पीकरण हो रहा है। वाष्पीकरण होने तक गर्म करना जारी रखें। जब वॉच ग्लास पर कोई परिवर्तन नहीं दिखता है, तब हम उसे गर्म करना बंद कर देते हैं। इसे ध्यान से देखें और प्रेक्षित करें। बच्चों, आपके विचार में वॉच ग्लास पर किसका वाष्पीकरण हुआ? क्या वॉच ग्लास पर कोई अवशेष बचा है? आप क्या प्रतिपादित करेंगे? क्या स्याही एक शुद्ध पदार्थ है या मिश्रण है? तो बच्चों, हम पाते हैं स्याही जल में रंग का एक मिश्रण है। इस तरह से हम विलायक से विलेय पदार्थ को वाष्पीकरण की विधि द्वारा पृथक कर सकते हैं। बच्चों, अब हम अपकेंद्रीकरण के बारे में जानेंगे। द्रव में मौजूद छोटे-छोटे ठोस कणों को छानन विधि द्वारा पृथक नहीं किया जा सकता। ऐसे मिश्रणों को अपकेंद्रण के द्वारा पृथक किया जा सकता है। इस सिद्धांत के आधार पर जब इसे तेजी से घुमाया जाता है, तब भारी कण नीचे बैठ जाते हैं और हल्के कण ऊपर ही रह जाते हैं। जैसे कि मथनी की सहायता से या मिक्सी की सहायता से दूध से मक्खन को निकालना। बच्चों, अब हम पृथक्करण कीप द्वारा मिश्रण के घटकों का पृथक्करण करेंगे। बच्चों, हम कीप के प्रयोग से मिट्टी के तेल को जल से पृथक करने का प्रयास करेंगे।
मिट्टी के तेल और जल के मिश्रण को एक पृथक्करण कीप में डालें। कुछ देर तक इसे शांत छोड़ दें ताकि जल और तेल की पृथक पृथक परतें तैयार हो जाएँ। पृथक्करण कीप के स्टॉप कॉर्क को खोलें और सावधानी पूर्वक नीचे वाले जल की परत को निकाल दें। जैसे ही तेल नीचे आए या पहुँचे, स्टॉप कॉर्क को तुरंत बंद कर दें। इस तरह हम तेल और जल यानी कि पानी के अघुलनशील मिश्रण को पृथक कर सकते हैं। उधरपातन की प्रक्रिया। बच्चों, आप जानते हैं कि सर्दी खत्म होने पर हम अपने गर्म कपड़ों और कंबल आदि को संभाल कर रखते हैं। कपड़े संभाल के रखते समय उनमें नेफ्थलीन बॉल्स को डाला जाता है, जिन्हें आपने छोटी-छोटी सफ़ेद रंग की गोलियों के रूप में देखा होगा। और आपने पिछली सर्दियों में भी इन बॉल्स को कपड़ों के साथ डाला होगा और जब सर्दी के कपड़े आप अगली सर्दियों में निकालोगे तो आप देखोगे कि गोलियों का आकार बदल गया है, अर्थात गोलियाँ छोटी हो गई हैं। तो फिर उनका यह ठोस पदार्थ गया कहाँ? अब आप देखोगे कि कपड़े जो हैं उनमें से नेफ्थलीन बॉल की गंध आ रही है। इसका मतलब यह है कि जो ठोस पदार्थ है वह वाष्प होकर आपके कपड़ों में समा गया। वह ठोस पदार्थ बिना द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए सीधा गैस अवस्था में परिवर्तित हो गया। इसको उधरपातन की विधि कहते हैं। इस विधि का प्रयोग उधरपातित हो सकने वाले अवयव में से उधरपातित न होने योग्य अशुद्धियों को पृथक करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए नमक और अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण को इसी प्रकार पृथक किया जाता है। एक चीनी मिट्टी की प्याली में अमोनियम क्लोराइड और नमक का मिश्रण लेंगे। उस पर एक उल्टी कीप रखेंगे और कीप का दूसरा सिरा रुई से बंद कर देंगे। बर्नर पर मिश्रण को गर्म करेंगे। कुछ देर पश्चात आप देखेंगे कि अमोनियम क्लोराइड वाष्पीकृत होने लगा है। अमोनियम क्लोराइड वाष्पीकृत हो जाएगा और सीधा गैस रूप में आ जाएगा। यह गैस रूपीय अमोनियम क्लोराइड जब कीप की सतह पर आएगा तो वहाँ पर यह फिर से ठोस रूप में बदल जाएगा। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि कीप के सिरे पर और कीप के बीच में अमोनियम क्लोराइड जमा हो गया है और साधारण नमक चीनी मिट्टी की प्याली में रह गया है।
बच्चों, अब हम क्रोमेटोग्राफी के बारे में जानेंगे। छानक पत्र की पतली परत लें। इनके निचले किनारे से तीन सेंटीमीटर ऊपर पेंसिल से एक रेखा खींच लें। उस रेखा के बीच में जल में घुलनशील काली स्याही की एक बूंद रखें और इसे सूखने दें। जार, बीकर या परख नली में जल लें। उसमें इस छानक कागज को इस प्रकार रखें कि वह जल की सतह से ठीक ऊपर हो। अब उसे शांत छोड़ दें। जैसे ही जल छानक पात्र पर ऊपर की ओर उठे, सावधानी पूर्वक देखें। जैसे ही जल छानक पात्र पर ऊपर की ओर अग्रसर होता है, यह स्याही के कणों को भी अपने साथ ले जाता है। स्याही दो या दो से अधिक रंगों का मिश्रण होता है। रंग वाला घटक जो कि जल में अधिक घुलनशील है, तेजी से ऊपर की ओर उठता है और इस प्रकार हम स्याही में से रंगों का पृथक्करण कर सकते हैं। बच्चों, अब हम आसवन विधि के बारे में जानेंगे। यह मिश्रण के घटकों को पृथक्करण करने की अगली विधि है। बच्चों, हम एसीटोन और जल को उनके मिश्रण से पृथक करने का प्रयास करेंगे। मिश्रण को आसवन फ्लास्क में लें। इसमें एक थर्मामीटर लगाएं। मिश्रण को धीरे-धीरे गर्म करें और सावधानीपूर्वक थर्मामीटर का अवलोकन करें। एसीटोन वाष्पीकृत होता है तथा संघनित होकर संघनक द्वारा बाहर निकालने पर इसे बर्तन में एकत्रित किया जा सकता है। जल आसवन फ्लास्क में शेष रह जाता है। बच्चों, इस विधि को आसवन कहा जाता है। इसका उपयोग उन मिश्रणों को पृथक करने में किया जाता है जो विघटित हुए बिना उबलते हैं तथा जिनके घटकों के क्वथनांकों के मध्य अधिक अंतराल होता है। दो या दो से अधिक घुलनशील द्रवों जिनके क्वथनांक का अंतर 25 केल्विन से कम होता है के मिश्रण को पृथक करने के लिए प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। बच्चों, अब हम मिश्रण के कणों घटकों को पृथक्करण करने की अगली विधि को देखते हैं, जिसे हम क्रिस्टलीकरण कहते हैं। इसमें हम कॉपर सल्फेट के रवे को बनाने के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके लिए हमें धागा, कॉपर सल्फेट का संतृप्त विलयन और कॉपर सल्फेट पाउडर की ज़रूरत है। बच्चों, सबसे पहले हम कॉपर सल्फेट का सुपर संतृप्त विलयन तैयार करेंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले बर्नर को जगाएंगे।
उसके ऊपर कॉपर सल्फेट का संतृप्त विलयन रखेंगे। उसमें कॉपर सल्फेट का पाउडर तब तक डालेंगे जब तक यह पाउडर घुलना बंद ना हो जाए। बच्चों, इससे आपको यह भी ज्ञात होता है कि ताप बढ़ने के साथ पदार्थों की घुलनशीलता बढ़ जाती है। अब एक पेंसिल के ऊपर धागा बांधकर उसे एक बीकर में लटकाएँ। यह धागा रवों को केंद्रित करने में सहायता करेगा। अब इस कॉपर सल्फेट के विलयन को इस खाली बीकर में डाल दें। अब इस बीकर को कुछ दिन के लिए बिना हिलाए रहने दो। बच्चों, कुछ दिनों बाद हम देखेंगे कि धागे के ऊपर कॉपर सल्फेट के रवे, जो कि बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं, इकट्ठे हो गए हैं। बच्चों, अब हम भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन के बारे में पढ़ेंगे। ऐसे गुण जिसमें हम पदार्थ के रंग, कठोरता, दृढ़ता, बहाव, घनत्व, द्रवणांक तथा क्वथनांक इत्यादि का अवलोकन कर सकते हैं, उन्हें पदार्थों के भौतिक गुण कहा जाता है। अवस्थाओं का अंतः रूपांतरण एक भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता। उदाहरण के लिए बर्फ से जल में बदलाव, इनमें नए पदार्थ नहीं बनते। बच्चों, अब हम शुद्ध पदार्थों के बारे में पढ़ेंगे। शुद्ध पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, तत्व और यौगिक। अब हम शुद्ध पदार्थ के बारे में जानेंगे। तत्व पदार्थ वह मूल रूप है जिसे रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता। तत्वों को साधारणतः धातु, अधातु तथा उपधातु में वर्गीकृत किया जा सकता है। चलो बच्चों, अब हम धातु के गुणों को देखते हैं। धातुएँ चमकीली होती हैं। ये चांदी जैसी सफ़ेद या सोने की तरह पीले रंग की होती हैं। ये ताप तथा विद्युत की सुचालक होती हैं। ये तन्य होती हैं। ये आघात वर्ध्य होती हैं, अर्थात इनको पीटकर महीन चादरों में ढाला जा सकता है। ये प्रतिध्वनिपूर्ण होती हैं। सोना, चांदी, तांबा, लोहा, सोडियम, पोटाशियम इत्यादि धातु के उदाहरण हैं। अब हम अधातुओं के गुणों के बारे में देखेंगे।
ये विभिन्न रंगों की होती हैं। ये ताप और विद्युत की कुचालक होती हैं। ये चमकीली, प्रतिध्वनिपूर्ण और आघातवर्ध्य नहीं होती हैं। इनके कुछ उदाहरण हैं ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, कार्बन इत्यादि। यौगिक वह पदार्थ जो कि दो या दो से अधिक तत्वों के नियत अनुपात में रासायनिक तौर पर संयोजन से बने होते हैं, यौगिक कहलाते हैं। यौगिक के उदाहरण जल, चीनी, नमक, कार्बन डाइऑक्साइड आदि यौगिक के उदाहरण हैं। चलो बच्चों, अब एक बार अध्याय की दोहराई करते हैं। हमने पढ़ा कि मिश्रण में एक से अधिक पदार्थ किसी भी अनुपात में मिले होते हैं। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण है। वह पदार्थ जो विलायक में अघुलनशील तथा आंखों से देखा जा सकता है, निलंबन कहलाता है। सोडा पानी, कोक आदि द्रव विलयन में गैस के रूप में होते हैं। कोलाइड विलयन परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम से बनता है। दो या दो से अधिक घुलनशील द्रवों जिन, जिनके क्वथनांक का अंतर 25 केल्विन से कम होता है, के मिश्रण को पृथक करने के लिए प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। तत्वों को साधारणतः धातु, अधातु तथा उपधातु में वर्गीकृत किया जा सकता है। यौगिक के गुण उसमें निहित तत्वों के गुणों से भिन्न होते हैं, जबकि मिश्रण में उपस्थित तत्व और यौगिक अपने अपने गुणों को दर्शाते हैं। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा। आशा करता हूं कि आपको इन सभी के जवाब आते ही होंगे। सबसे पहला प्रश्न, पानी में से तेल को अलग करने के लिए कौन सी विधि का इस्तेमाल किया जाता है? तो बच्चों, इसका उत्तर है पृथक्करण कीप द्वारा। क्रिस्टलीकरण विधि के साथ किस तरह के मिश्रण का पृथक्करण किया जा सकता है? शुद्ध ठोस को विलयन से पृथक करने के लिए। निम्नलिखित में से बताएं भौतिक और रासायनिक परिवर्तन कौन-कौन से हैं? पहला, वृक्ष को काटना, यह कौन सा परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन। लोहे की अलमारी को जंग लगना, बच्चों बताइए कौन सा परिवर्तन है यह? सही जवाब रासायनिक परिवर्तन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित की उदाहरण सहित परिभाषा दीजिए। संतृप्त विलयन। तो बच्चों, जिस विलयन में और अधिक मात्रा में विलेय ना घोला जा सके उसे संतृप्त विलयन कहा जाता है।
अगली परिभाषा जो आपको बतानी है वह है उधर्वपातन। तो बच्चों, उधर्वपातन वह प्रक्रम है जिसमें कोई ठोस सीधा ही गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाए या कोई गैसीय वस्तु ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाए। उदाहरण, अमोनियम क्लोराइड, कपूर व एंथ्रासीन आदि। अगला सवाल, अपकेंद्रीकरण वह विधि है जिसमें कि मिश्रणों को पृथक करने के लिए तेजी से घुमाया जाता है, तब भारी कण नीचे बैठ जाते हैं और हल्के कण ऊपर की ओर आ जाते हैं। उदाहरण के लिए दूध में से क्रीम को निकालना, कपड़े धोने की मशीन में भीगे हुए कपड़ों को निचोड़ना जिससे कि जल पृथक हो जाए। इसी प्रकार जांच प्रयोगशाला में रक्त और मूत्र की जांच करना। अगला प्रश्न, मिश्रण और यौगिक के बीच में कोई दो अंतर बताइए। तो उत्तर है, तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं, किंतु किसी नए यौगिक का निर्माण नहीं करते। तत्व क्रिया करके नए यौगिक का निर्माण करते हैं। मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणकर्मों को दर्शाता है। नए पदार्थ के गुणधर्म पूरी तरह से भिन्न होते हैं। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपने अध्याय को ध्यानपूर्वक सुना होगा और अच्छे से समझ लिया होगा। तो बच्चों, आप पढ़ाई में अपना उत्साह बनाए रखें और घर पर सुरक्षित रहें। धन्यवाद।